हाय एवरीवन, आप सबका बहुत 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 ज़्यादा स्वागत है आपके प्यारे से यूट्यूब चैनल पर। आशा है कि आप सभी अच्छे होंगे, उम्मीद है कि आप अपनी तैयारी जो है वो बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। लेकिन उन बच्चों के लिए जिन्होंने इस साल ट्वेल्थ परीक्षा पास करी है या टेंथ परीक्षा समहाउ पास करी है, उनके लिए कुछ ऐसी सरकारी जॉब्स, बच्चा अगर वो सरकारी जॉब्स की तरफ जाना चाहते हैं और ग्रेजुएशन का वेट नहीं करना चाहते आ, तो उनके लिए आज का इस सेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। कुछ ऐसी जॉब्स जो आप ट्वेल्थ पास करते ही कितनी भी परसेंटेज आई हो डजेंट मैटर, वो आप फिल कर सकते हो और उनमें जॉब भी ले सकते हो, क्योंकि ऑल इंडिया जॉब्स है, इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि उस स्टेट से है या उस स्टेट से और मैं भर नहीं पाऊंगा। मोस्ट प्रोमिनेंट मतलब सबसे ज़्यादा जो बच्चे फिल करते हैं फॉर्म्स, हम उनकी बात आज करने वाले हैं। तो एक बार चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर देना और चलिए शुरुआत करते हैं अपने सबसे पहले जॉब्स की कौन सी है। तो सबसे पहली है आपकी आरआरबी एनटीपीसी जो आने वाला। अगेन इसमें आप ग्रुप डी भी इंक्लूड कर लेना बच्चा 2024 का, जिसका रेलवे ने पहले ही अनाउंसमेंट कर दिया था कि भैया इस टाइम पर हम इसके फॉर्म जो है निकालने वाले हैं। अब देखिए ये दो कैटेगरी में होता है, एक आपका जिसने ट्वेल्थ पास करी हुई है, एक आपका जिसने ग्रेजुएट किया गया है। लेवल और टू और थ्री की जो जॉब्स होती है ट्वेल्थ पास के लिए होती है और अपर लेवल के लिए आपका फिर ग्रेजुएशन मांगते हैं। लेकिन इसमें कुछ पोस्ट है बच्चा, जैसे जूनियर क्लर्क हो गया, जूनियर टाइम कीपर हो गया, ट्रेन क्लर्क हो गया, कमर्शियल कम टिकट कलेक्टर हो गया और अकाउंट क्लर्क हो गया। ये जो पोस्ट है इनके लिए केवल और केवल आपको ट्वेल्थ पास होना जरूरी है। लेवल टू और थ्री की जॉब्स होती है। एज में आपका तीन साल का एज रिलैक्सेशन दे रखा है, तो वो बहुत ही अच्छी बात है। अट्ठारह से तैंतीस आपकी एज मांगी जाएगी। फॉर्म आपके जुलाई से सितंबर के बीच में कभी भी आपके आ सकते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। इसके बारे में अलग से बिल्कुल सेशन है, पूरी डिटेल कौन सी कैटेगरी का फॉर्म किस कैटेगरी के लिए आपका सूटेबल है, कौन सी जॉब इसकी अच्छी है, सारा आपके सामने यहाँ पर मैंने बना रखा है। आप सर्च भी कर सकते हैं हमारे वीडियो सेक्शन में। दूसरी आपकी पोस्ट है डी ट्रिपल एस की, एस बी की बच्चा जी, दिल्ली के अंदर जो जॉब्स होती है उनको कंडक्ट कराता है आपका दिल्ली सबॉर्डिनेट बोर्ड, ठीक है। जेल वार्डन की यहाँ पर आपकी पोस्ट आने वाली है, जिसके लिए सिर्फ आपको ट्वेल्थ पास चाहिए, एज आपको अट्ठारह से सत्ताईस चाहिए और इसके फॉर्म जो है वो अगस्त में स्टार्ट हो जाएंगे। डी ट्रिपल एस बी ने इसकी जानकारी पहले ही दे दी थी और ध्यान रखना बच्चा, इस बार डी ट्रिपल एस बी ने क्लैरिकल पोस्ट पे, नॉन टीचिंग पोस्ट पे ना बहुत सारी आपकी जॉब्स निकाली है, तो इस साइट को भी आपको ध्यान रखना है। आगे तीसरे नंबर पर है मोस्ट प्रोमिनेंट एमटीएस 2024 बच्चा। वैसे तो इसमें टेंथ पास चाहिए, लेकिन अगर आपने ट्वेल्थ कर ली है तो सोने पे सुहागा, आपका और ज़्यादा मैच्योर आप हो गए होंगे इस जॉब को करने के लिए। एमटीएस हवलदार और मल्टीटास्किंग के लिए आपकी वैकेंसी जो है वो निकलने वाली थी, लेकिन इसमें जो डिले हुआ है वो आचार संहिता की वजह से हुआ था। तो चार जून के बाद ये कभी भी आपका जो है फॉर्म निकल सकता है। एसएससी ने इसकी जानकारी पहले ही दे दी थी। इसके सिलेबस की अगर हम बात करें तो अलग से वीडियो भी आपको मिल जाएगी। बाकी मैथ, रीजनिंग, जीके और इंग्लिश आने वाला है। आपका पैटर्न जो है वो चेंज हो रखा है, आप सबको पता है कि अब जो है मैथ और जो रीजनिंग है बीस बीस क्वेश्चन उनके आते हैं, नो नेगेटिव मार्किंग है और ये केवल क्वालिफाइंग होते हैं। आपको जो मेरिट बनेगी, आपको जो मेहनत सबसे ज़्यादा करनी है वो जीके और इंग्लिश के अंदर करनी है, क्योंकि उनके पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा और उसके अंदर आपकी नेगेटिव मार्किंग भी रहने वाली है। इसके बाद ध्यान रखना बच्चा, जो एज है आपकी 18 से 25 एमटीएस के लिए है और जो आपका हवलदार पोस्ट है उसके लिए 27 साल जो है वो आपकी एज क्राइटेरिया इसका रखा गया है। नेक्स्ट आपका एसएससी स्टेनोग्राफर, बहुत ही अच्छी पोस्ट है बच्चा, अगर आपने शॉर्ट हैंड सीखा हुआ है तो बेस्ट एक तरह से कहिए। इसके फॉर्म जो है एसएससी ने बोला है कि 16 जुलाई को आपका फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो जाएगी। एज जो है वो 18 से 27 ग्रेड सी के लिए जिसकी सैलरी आपकी बहुत अच्छी होती है, और 18 से 30 जो होती है वो ग्रेड ग्रेड डी के लिए आपका 18 से 27 इसकी एज है, और ग्रेड सी के लिए 18 से 30 साल जो है वो थोड़ी और अच्छी और, और अपर हैंड की जॉब होती है, जिसमें आपका लगभग 55 से छप्पन हज़ार जो है आपकी सैलरी बनती है। आगे आपके सामने है बच्चा मोस्ट प्रोमिनेंट, इसमें थोड़ा सा आपको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत होती है, यहाँ पर बस वही बच्चा जाता है जिसको डेडिकेशन होती है डिफेंस में जाने की। तो एनडीए का एग्जाम 2024 के लिए कैलेंडर, जो कि आपकी नोटिफिकेशंस रिलीज होंगी आपकी यहाँ पर मई के बाद, ठीक है। एनडीए टू की एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो आपका, ठीक है, सॉरी एनडीए टू का जो एग्जाम होगा वो आपका 1 सितंबर 2024 को होने वाला है, ठीक है। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। तो एनडीए के लिए भी आप देखते रहना कि एनडीए टू आपका एग्जाम जो है वो आपका कब होने वाला है। तो ये जॉब्स है जो कि ट्वेल्थ पास वाले बच्चे आपका फॉर्म फिलिंग कर सकते हैं, ठीक है। इसमें से आपका एमटीएस, आरआरबी, एनटीपीसी और ग्रुप डी जो आने वाला है, अपकमिंग सबसे बड़ी वैकेंसीज होने वाली है। सीएचएसएल बच्चा इस बार का चला गया, इसलिए मैंने सीएचएसएल को इसमें इंक्लूड जो है वो नहीं किया है, आप ये चीज़ ध्यान रखना। एंड स्टेनोग्राफर सिलेक्शन पोस्ट भी आपको ऑलमोस्ट चला गया, अब तो उसका एग्जाम है आचार संहिता हटने के बाद, तो इसलिए मैंने वो ऐड नहीं किया है। मैंने अपकमिंग के लिए आपको द बिगेस्ट जॉब जो है वो आपकी बताई है, जिनके लिए आप फॉर्म फिल कर सकते हो। तो thank you so much everyone, take care, अपना ध्यान रखिएगा। और अगर आप सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो ज़रूर इन साइट्स को, यानी कि एसएससी को, डी ट्रिपल एस बी को, इनको ज़रूर अपने अन रेलवेज को अपने एक तरह से कहिए बुक मार्क्स में ज़रूर रखना। तो फिर मिलेंगे ऐसी किसी जानकारी के साथ। Take care everyone, bye bye and thank you so much and please subscribe our channel.